जो भी आप सभी इस वीडियो को देख रहे हैं तो दोस्तों आज मैं आप लोगों से बोलने वाला हूं कि आप सब कोई सबसे पहले इस वीडियो को देखने पहले अपने मन में आग बंद करके एक बार भगवान सिव संकर जी का ध्यान करें और प्रेम से ओम नमा सिवाय का ए जैसे भगवान सिवसंकर जी आपके दिया जलाने से या प्रसन हो सकते हैं और हमारे देश में चल रहे हैं इस कोरोना वायरस के संकट से हमें बचा सकते हैं हम सब को रच्छा कर सकते हैं को कि वही हैं जो संकट से हम लोग को मुक्त करेंगे ठीक है तो चलिए दोस्तों मैं वीसवर का गुडगान करते हैं और अराधना करते हैं कि हमारे पापों के लिए छ़वा करें और हम से जो भी गलतियां हुई है और हमएं मन को सांती हिवा सुकून का आभाद भी होता है। है ना दोस्तों तो हर रोज घर में दीपक जलाने से वास्तु दूस भी खत्म हो जाता है। तो आप जा感じए तो रोज भी टीपक जला सकते हैं को दूस्तों अगर आप दीपक जलाते समय कुछ कुछ चीजों को ध्यान रखें तो और अच्छी चीज होगी नहीं तो आप जैसे आपसे बोला गया मंत्री स्री मोदी जी के द्वारा कि आज रात नौ बजे नौ मिनट के लिए दिया जलाना है आपको तो आपको उसमें एक कुछ अलग से आपको अगर कुछ अच्छा कर सकते हैं तो दोस्तो हमारे जैसे कि हिंदू धर्मे में बहुत अच्छी चीजों मानी जाती है को कि यह प्राकरतिक चीज है इससे हम लोग को हमेशा हानी नहीं भी हुआ है तो आज भी इससे कुछ ने कुछ आपको लाब जरूर मिलेगा दोस्तों तो बस ध्यान इतना दीजे कि ताकि आप अकेले दिया जलाएं भीड़ी भाड़ को एक हट्टा ना होने दे ठीक है आगे मैं आपको बता दू दोस्तों इससे और क्या फायदे होंगे इससे भगवान भोलेनात प्रसन होंगे और हम लोग हम सबकी रच्छा करेंगे साथ ही सभी देवी देवताओं का आसिरवाद भी प्राप्त होता है वहीं अगर दीपक जलाते समय कुछ चीजों को ध्यान रखा जाये तो और अच्छा होता है जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया सबसे पहले देखे धारी ने कर दक है को तो दोस्त्तों यह बी एक ईयमताथ चाच्छा होग recommending हैं पूजा करते समय साफ वा सही दीपक का प्रयोग करना चाहिए धार्मिक कार्यों में खंडे दीपक का असुमाना जाता है यह तो आपको पता ही यह दोस्तों फिरुवे मैंने बता दिया है और अगर आप घी का दीपक जलाना चाहते हैं तो सफेद रुई का प्रयोग करें और रोज सुबह साम दीपक जलाने से सकरात्मक उर्जा का प्रवा बनता है और नकर आत्मक उर्जा को दूर होती है साथ ही इससे घर में सुक्सांतिवा सम्रद्धी बनती है दोस्तों साम के वक्त घर में मुख्य दरवाजे पर एक दीपक रोज जलाना चाहिए इससे मातल पर ना रखें किसी चामल या किसी दूसरी चीज पर रखें ताकि उसका आप माय मी नहीं आप रख सकते हैं जमीन पर ऐसी कोई वो नहीं है अगर आप रख भी देते हैं से आपको कुछ नुकसान नहीं होगा लेकिन मैंने आप से एक बात बोली है कि अगर आप जितना मक्ता को खत्म करेंगा और सकरातमक्ता का उदय होगा जिस तर जासे जैसे जैसे डीप जलेंगे वैसे वैसे और चाला आएगा वैसे डीपक जलाने से बहुत सारे बाते हैं जो मैं आपको इस वीडियो में सौर्ट कट में बताये हैं पूछते हैं याया आपके भगवान को पूस्ते भागवान के लिए सद्धा है तो इसको मन से करें और अच्छे करें को कि अच्छा कार रहा है सुब कार है जो भगवान भूलेनात के द्वारा अपनाया जाएगा और इसको भगवान भूलेनात इस संकट से आप सब को आपकी परिवार और पूरे देश की रच्छा करेंगे तो दोस्तों उमीद आपको अच्छा लगा हो वीडियो में तब तक लिए नमस्कार अपना ख्यार लखें और घर पर रहें और दूसरों को भी घर पर रहने की सलाह दो